आज इस वीडियो में हम बात करने वाले साउथ सिनमा के पांच सबसे अमीर एक्टरों की जो इस प्रकार है नमबर एक पर नाम है नागारजुन का नागारजुन उन अभिनेताओं में से हैं जिन्होंने हिंदी सिनेमा की भी कुछ फिल्मे कर अपने अभिनय का जादू दिखाया है इसके अलावा उनकी साउथ की फिल्मों के हिंदी डब वर्जन को भी हिंदी सिनेमा के दर्शकों ने खूब पसंद किया बीते 35 सालों से हिंदी, तमिल, तेलुगु और कन्नड भाशाओं की 100 से अधिक फिल्मों में काम कर चुके नागारजुन को साउथ का सबसे अमीर अभिनेता माना जाता है एक रिपोर्ट के मुताबिक नागारजुन करीब 3,000 करोड की संपत्ती के मालिक है नागारजुन की तरह चिरंजीवी ने भी कई हिंदी फिल्मों में काम किया है उन्हें साउथ फिल्मों का मेगास्टार कहा जाता है चिरंजीवी को साउथ के लोग रजनीकांत और कमल हासन के जितना ही स्नेह और सम्मान देते हैं अपनी एक साउपचासवी फिल्म के लिए 27 करोड रुपए की फीस चार्ज करने वाले चिरंजीवी की कुल संपत्ती करीब 1500 करोड है नंबर 3 पर नाम है अभिनेता राम चरण का अपने पिता चिरंजीवी के नक्षे कदम पर चलते हुए राम चरण भी फिल्मों में धमाल मचा रहे हैं उन्होंने भी हिंदी सिनेमा में अपना भाग्य आजमाने की कोशिश की लेकिन वह हिंदी से ज्यादा साउथ सिनेमा में ही काम्याब रहे उन्हें साउथ सिनमा का यूथ आइकन माना जाता है मेगास्टार चिरंजीवी के बेटे और सुपरस्टार पवन कल्यान के भतीजे राम चरण की कुल संपत्ती करीब 1400 करोड रुपए बताई जाती है नंबर चार पर नाम है अभिनेता कमल हासन का कमल हासन उन अभिनेताओं में से हैं जो किसी भी परिचय के मोहताज नहीं होते मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार साउथ के अलावा हिंदी की कई सुपर हिट फिल्में कर चुके कमल हासन की कुल संपत्त 3700 करोड रुपए से ज्यादा है वह कमल हासन ही थे जो पहले ऐसे भारतिय अभिनेता बने थे जिन्होंने साल 1994 में फीज के रूप में एक करोड रुपए लिये थे नंबर 5 पर नाम है अभिनेता रजनीकांत का माना जाता है कि दक्षिन भारत सिनेमा के भगवान कहे जाने वाले सुपरस्टार रजनीकांत की कुल संपत्ती 500 करोड रुपए तक है इसके अलावा वह हर साल लाखो रुपए दान में देते हैं भले ही दुनिया राजनीकांत को एक दक्षिन अभिनेता के रूप में जानती है लेकिन वह जन्म से एक मराठी हैं महाराश्ट्रियन मराठा हेंद्रे पाटील मराठा समाज के परिवार में जन्मे रजनीकांत का पुरा नाम शिवाजी राव गायकवाड है दोस्तों ये रहे साउथ के पांच सबसे अमीर एक्टर